नमो नमः बच्चों। आज संस्कृत में हम अध्याय एक पढ़ेंगे, वर्ण विचारः। बच्चों, हम अपनी बात को दूसरों तक पहुँचाने के लिए जिन वाक्यों का प्रयोग करते हैं और वाक्य बनाने के लिए हमें शब्दों की ज़रूरत पड़ती है और शब्दों को बनाने के लिए हमें इकाई की ज़रूरत पड़ती है। तो बच्चों, वह इकाई कौन सी है? हमारी वर्ण, हमारे अक्षर। अब हमें पता होना चाहिए कि अक्षर कितने हैं। वह दो प्रकार के हैं, स्वर और व्यंजन। और इन स्वर और व्यंजनों से मिलकर हमारी वर्णमाला बनती है। उदाहरण के लिए मोतियों की माला या फूलों की माला से ले लीजिए। क्या एक मोती या एक फूल से माला बनेगी? नहीं, उसके लिए बहुत सारी मोतियों की ज़रूरत पड़ती है, बहुत सारे फूलों की ज़रूरत पड़ती है। इसी प्रकार वर्णमाला भी है। इस माला में स्वर भी आ गए और व्यंजन भी आ गए। इनसे मिलकर बन गई हमारी वर्णमाला। बच्चों, आपको हिंदी में जैसे स्वर देखने को मिलते हैं, उसी प्रकार संस्कृत में भी मिलेंगे, क्योंकि संस्कृत हमारी प्रथम भाषा है। इसका रूप परिवर्तित होते होते वह हिंदी में परिवर्तित हो गई। पहले बोलचाल की भाषा भी क्या थी? संस्कृत। धीरे धीरे इसका रूप पाली में आ गया। वह पाली में आई। पाली से बदलते बदलते प्राकृत में आई। प्राकृत से अपभ्रंश हिंदी बनी और अपभ्रंश से होते होते हमारी हिंदी के रूप में आई। बच्चों, हमारी वर्णमाला संस्कृत की ही थी, उसके बाद हिंदी में आई। तो हमारी हिंदी की जननी कौन हुई? संस्कृत। बच्चों, ये सारी बातें आप ज़रूर याद रखिएगा। अब हम चलते हैं अपने अध्याय की ओर। हम पढ़ रहे हैं वर्ण। तो वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, स्वर और व्यंजन। वर्ण ध्वनियों के उन लिखित चिन्हों को वर्ण कहते हैं जिनके खंड, खंड मतलब टुकड़े, नहीं किए जा सकते। संस्कृत वर्णमाला में कुल छियालीस वर्ण होते हैं। स्वराह, संस्कृत में स्वर वर्णों की संख्या तेरह होती है, जिनका विवरण इस प्रकार है।
हस्वाह, ह्रस्व स्वर, ये क्या है? जिनको बोलने में हमें ज़्यादा समय नहीं लगता है, जैसे अ, ई, उ, री, ली। दीर्घाह, दीर्घ स्वर, ये क्या है? जिनको बोलने में हमें ह्रस्व स्वर से ज़्यादा समय लगता है, जैसे आ, ई, उ, री। मिश्रित स्वर, मिश्रिताः, संयुक्ताः। ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अह, ये अयोगवाह हैं। ये ना तो स्वर हैं ना ही व्यंजन है। अब चलिए देखते हैं व्यंजन कौन-कौन से हैं। व्यंजनानि, व्यंजन वर्णों की संख्या तैंतीस होती है, जिसका विवरण इस प्रकार है। क वर्ग, क, ख, ग, घ, ङ। च वर्ग, च, छ, ज, झ, ञ। ट वर्ग, ट, ठ, ड, ढ, ण। त वर्ग, त, थ, द, ध, न। प वर्ग, प, फ, ब, भ, म। य, र, ल, व, इनको अंतःस्था व्यंजन कहते हैं। श, स, स, ह, इनको ऊष्माणः कहते हैं। ये सारी चीजें आप हिंदी में भी पढ़ चुके हैं। अब संयुक्त व्यंजनानि, जब दो व्यंजन वर्ण मिलकर एक वर्ण का रूप ले लेते हैं उन्हें संयुक्त व्यंजन कहा जाता है। तो ये कौन-कौन से हैं, चलिए देखते हैं। क्ष, ये श जो है ये हमारे दो वर्णों से मिलकर बना है, क और श से। त्र, ये त और र से मिलकर बना है। ज्ञ, ये ज और ञ से मिलकर बना है। श्र, ये श और र से मिलकर बना है। द्य, द और य से मिलकर बना है। द्व, ये द और व से मिलकर बना है। वर्ण संयोजनम, स्वर एवं व्यंजन वर्णों के योग को वर्ण संयोजन कहते हैं। इसके द्वारा ही शब्दों का निर्माण होता है। बच्चों, यहाँ बताया गया है कि वर्णों को किस प्रकार जोड़कर शब्द बनाए जाते हैं। तो यहाँ सबसे पहले क्या दिया है? कपोतः। इसके सभी वर्णों को अलग-अलग करके लिखना है। तो चलिए कपोतः के वर्णों को अलग-अलग करते हैं। क, क और अ, इसमें क्या मिला है? क और अ। पो, प और ओ। तह, त और अह, क्या बन गया? कपोतः। इसी प्रकार बालकः, ब आ ल अ कह, क और अह, ये क्या हो गया? बालकः। इसी प्रकार पुष्पम, प उ श प और अ, और लास्ट में म, पुष्पम। तो ये हमारे क्या हो गए? वर्ण संयोजन। अब यहाँ पर दिया है वर्ण विन्यास। किसी शब्द के स्वर एवं व्यंजन वर्णों को अलग करने को वर्ण विन्यास कहते हैं। जैसे बालः, यहाँ पर क्या हो गया? ब और आ, ल और अह, ये क्या हुआ? बालः। इसी प्रकार लता, ल अ त आ, ये क्या हुआ? लता।
मुनि, म और उ, न और ई, ये मिलकर क्या बन गए? मुनि।
नदी, न अ द ई, नदी। अब चलते हैं मिश्रित स्वर की ओर। बच्चों, लेसन के स्टार्टिंग में, लेस, लेसन के शुरुआत में मिश्रित स्वर बताए गए थे, ए, ऐ, ओ, औ। यहाँ देखिए ए किससे मिलकर बना हुआ है? अ और ई से। और ओ किससे मिलकर बना है? अ और उ से।
ऐ किससे मिलकर बना है? अ और ए से। औ किससे मिलकर बना है? अ और ओ से। इन्हें इसीलिए बोलते हैं मिश्रित स्वर। तो बच्चों, यहाँ पर आपका अध्याय समाप्त होता है और मुझे आशा है कि आपको यह सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी। तो चलिए अब मैं आपको आपका गृह कार्य दे देती हूँ। Page number eight, first exercise, पत्तों पर लिखे हुए स्वरों का उच्चारण कीजिए। बच्चों, जिस प्रकार मैंने स्वरों और व्यंजनों का उच्चारण किया था उसी प्रकार आपको भी करना है। सेकंड एक्सरसाइज, व्यंजनों के साथ स्वरों को जोड़िए। थर्ड एक्सरसाइज, वर्ण संयोजन और वर्ण विन्यास कीजिए। फोर्थ एक्सरसाइज, रिक्त स्थानों को पूरा कीजिए। ये सारी चीजें आपको अपनी कॉपी में करनी है। फिफ्थ एक्सरसाइज, स्वर व्यंजनों को अलग करके उचित स्थानों में लिखिए। और सिक्स्थ, सिक्स्थ एक्सरसाइज, स्वर व्यंजन को जोड़कर छत्र बनाइए और रंग भरिए। ये दोनों एक्सरसाइज आपको अपनी बुक में करनी है। धन्यवाद।